हेलो दोस्तों, स्वागत है हमारे और आपके अपना यूट्यूब चैनल मन जागे क्लासेस पे। दोस्तों आप लोगों को थंबनेल देख के पता चल ही गया होगा आज का हम लोग क्लास क्या होने वाला है। जी हाँ दोस्तों, आज का हम लोग क्लास है पलामू प्रमंडल, ठीक है। हम लोग पलामू प्रमंडल के बारे में देखेंगे एक एक करके। I hope कि आप लोग दो लेक्चर पिछला देख लिए होंगे, ठीक है। हम लोग डेली एक एक प्रमंडल कवर करेंगे, पाँच दिन प्रमंडल ही चलेगा, ठीक है। आराम आराम से करेंगे, पूरा तसल्ली के साथ करेंगे, एक एक चीज़ हम लोग दिमाग में रख लेंगे। यकीन मानिए यदि इसको देखते हैं आपको झारखंड जीके में कहीं दिक्कत नहीं होने वाला, कोई भी एग्जाम में बैठिएगा, ठीक है, आपको देख के लग ही रहा होगा, ठीक है। हम लोग इंपॉर्टेंट इंपॉर्टेंट टॉपिक कवर करते हैं, जो जो एग्जाम में आता है हम वो पीएचडी नहीं करना है इसमें, ठीक है। जो एग्जाम में आता है वही उसी, उसी के पॉइंट ऑफ व्यू से हम लोग बात करते हैं झारखंड जीके में, ठीक है। चलिए, तो हम लोग का क्लास थ्री होने वाला, लेक्चर थ्री होगा आज। एक मिनट कलर चेंज कर लेते हैं। <laughs> लेक्चर थ्री होगा, पलामू प्रमंडल करेंगे आज, ठीक है। जेपीएससी सचिवालय, फॉरेस्ट गार्ड, उत्पाद सिपाही, झारखंड पुलिस और बहुत सारे एग्जाम, और बहुत सारे एग्जाम जो झारखंड में होने वाले सारे सारे एग्जाम के लिए इंपॉर्टेंट है, क्योंकि झारखंड जी के सारे एग्जाम में सेम ही होता है, ठीक है। सिर्फ जेपीएससी में थोड़ा बहुत पॉइंट आगे है उसका, एसपीटी और सीएनटी एक्ट उस सब तो बाद में करवाएंगे। मेन जो सिलेबस है JSSC का सारा ही सब इसमें कवर हो जाता है, ठीक है। चलिए चलिए दोस्तों, तो आगे बढ़ने से एक बार चैनल को जरूर सब्सक्राइब करके बेल बटन दबा दीजिएगा और टेलीग्राम से भी जरूर जुड़ जाइएगा। मन जागे क्लासेस 43 टेलीग्राम का नाम है, वहाँ इंपॉर्टेंट इंपॉर्टेंट अपडेट देते हैं उसमें, और जिसमें पीडीएफ जो इंपॉर्टेंट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन उसे पीडीएफ भी प्रोवाइड करवाते हैं टेलीग्राम पे, तो जरूर जुड़िएगा। चलिए चलिए आज हम लोग क्या क्या करने वाले हैं, देखिए पलामू के बारे में पढ़ने वाले, ठीक है। पलामू अनुमंडल अनुमंडल से जिला कैसे बना, ठीक है। पलामू से गढ़वा कैसे कब फॉर्मेशन हुआ, लातेहार कब बना, ठीक है। उसके बाद पलामू के बारे में इंपॉर्टेंट इंपॉर्टेंट कुछ महत्वपूर्ण बातें करेंगे, ठीक है। उसके बाद एग्जाम में आए हुए क्वेश्चन करेंगे, तो इतना हम लोग काम करने वाले हैं। चलिए चलिए दोस्तों, पलामू पलामू के बारे में थोड़ा देखते हैं, ठीक है। देखिए दोस्तों, पलामू जो है ना, पलामू पलामू अस्तित्व में कब आया था, तो याद रखिएगा अठारह जनवरी, एक जनवरी अठारह सौ बानवे को अस्तित्व में आया था पलामू, ठीक है। आराम से समझिएगा, ठीक है। एक जनवरी अठारह सौ बानवे को अस्तित्व में पलामू पलामू आया था, ठीक है। उसके बाद पलामू पलामू को ठीक इसका सौ साल के बाद, सौ साल के बाद इसको क्या बना दिया गया। अभी देखिए ये क्या पलामू प्रमंडल, आपको पता ही होगा। झारखंड टोटल कितना प्रमंडल, पाँच है, संथाल, कोल्हान, उत्तरी छोटा नागपुर, दक्षिणी छोटा नागपुर, फिर पल, पलामू। तब पलामू एक प्रमंडल है, तब पर, पलामू को प्रमंडल का दर्जा कब दिया गया पता है, उन्नीस सौ बानवे में। कब दिया गया, ठीक सौ साल के बाद दिया गया पलामू का दर्जा। कब, सौ साल के बाद, दो मई उन्नीस सौ बानवे को दिया गया, इतना याद रखना है। अठारह सौ बानवे अस्तित्व में आया, फिर उन्नीस सौ बानवे में, उन्नीस सौ सॉरी उन्नीस सौ बानवे को ये अनुमंडल प्रमंडल के रूप में ले लिया, ठीक है। प्रमंडल डिवीजन जिसे बोलते हैं इंग्लिश में डिवीजन, ठीक है, इसको बना दिया गया। क्वेश्चन आए हुए हैं यहाँ से। चलिए ये हो गया, चलिए इतना याद रखना आपको। उसके बाद देखिए पलामू का, पलामू से दो डिस्ट्रिक्ट बना है, कौन कौन, गढ़वा और लातेहार। आपको बता चुके हैं पहले एलपीजी ट्रिक वाला क्लास में, एलपीजी नाम है ना, एलपीजी याद है ना, लातेहार, पलामू, गुमला, गढ़वा याद है ना। तो चलिए पलामू से दो जिला बना, कौन कौन, पलामू से कटा कौन बना? गढ़वा, ठीक है, गढ़वा, पलामू से कटा गढ़वा बना, गढ़वा बना, ठीक है। कब बना? उन्नीस सौ इक्यानवे में, ठीक निन्यानवे साल के बाद बना था। कितना? निन्यानवे साल के बाद, निन्यानवे साल के बाद पलामू को जब इस्टेब्लिश हुआ था, ठीक निन्यानवे साल के बाद गढ़वा बना उन्नीस सौ इक्यानवे में, और ठीक सौ साल के बाद पलामू को परमंडल घोषित कर दिया गया। इतना याद रखना आपको, ठीक है, उन्नीस सौ बानवे डेट याद रखना है। चलिए गढ़वा बना, फिर इसके दस साल के बाद, फिर इसके दस साल के बाद, दस साल के बाद, दस साल के बाद क्या बना? लातेहार बना। क्या? लातेहार। देखिए तो डेट, डेट इसलिए करा रहे हैं, डेट एग्जाम में आते हैं इसलिए आपको करा रहे हैं, ठीक है। अठारह सौ बानवे पलामू स्टेब्लिश हुआ, फिर निन्यानवे साल के बाद उन्नीस सौ इक्यानवे में गढ़वा का इस्टेब्लिशमेंट हुआ, ठीक है, जिला अलग हुआ पलामू से, फिर गढ़वा से फिर लातेहार बना। हालांकि लातेहार पलामू से कट के बना है, क्वेश्चन यहाँ से बनते हैं कि लातेहार किससे कट के बना है, गढ़वा पलामू, तो पलामू याद रखिएगा, ठीक है। हम यहाँ बताने के लिए कि दस साल के बाद लातेहार बना था, ठीक है। चलिए ये चीज़ आप लोगों को I think समझ में आप लोगों को आ गया होगा, ठीक है। चलिए यहाँ से क्वेश्चन तो आते हैं आते हैं ईयर, फिर यहाँ क्वेश्चन और पूछ जाते हैं इसमें सब डिवीजन अनुमंडल कितने हैं और BLOCK कितने हैं, तो हम लोग देखते हैं एक एक करके, ठीक है। चलिए देखिए पलामू में, देखिए पलामू में कितना अनुमंडल, अनुमंडल पलामू में, पलामू में अनुमंडल टोटल कितना है? तीन है, ठीक है, याद रखना है, तीन पला, तीन, तीन है। और BLOCK कितना है? BLOCK इक्कीस, याद रखना है। पलामू में अनु, अनुमंडल या सब डिवीजन कितना है? तीन, और BLOCK कितना? इक्कीस। चलिए गढ़वा में कितना अनुमंडल है? गढ़वा में कितना अनुमंडल, क्वेश्चन आते हैं इला। गढ़वा में कितना अनुमंडल है? तो याद रखना गढ़वा में भी तीन अनुमंडल है, और BLOCK कितना है? BLOCK इसमें बीस है, ठीक है, याद रखना आपको। चलिए तो इतना I hope कि आप लोग समझ में आ गया होगा। फिर बताइए लातेहार में, चलिए लातेहार में बताइए आप, तो देखिए लातेहार में कितना है अनुमंडल। देखिए दोस्तों पूरा थ्योरी तो नहीं लिख पाते, आप लोग वीडियो को पॉज करके लिख सकते हैं या शॉर्ट नोट बना सकते हैं, या फिर आराम आराम से सुनिए, समझ में आपको आ जाएगा, ठीक है। नोट्स बनाने की जरूरत भी नहीं है, यदि बनाना हो तो पॉज करके बना लीजिएगा वीडियो को। चलिए लातेहार में अनुमंडल कितना है? सब डिवीजन दो है। अभी नाम बताते हैं कौन कौन है, नाम इंपॉर्टेंट नहीं है कौन कौन है, बस आपको डाटा याद रखना है। और इसका BLOCK कितना, टोटल BLOCK लातेहार में, तो BLOCK कितना है? नाइन है, ठीक है, याद रखना है। चलिए क्या बोले थे, थोड़ा सा इसका रिवीजन करवा देते हैं। चलिए पलामू अठारह सौ बानवे में स्टेब्लिश हुआ, अठारह सौ अठारह सौ बानवे से ठीक सौ साल के बाद इसको परमंडल के रूप में दर्जा दे दिया गया, डिवीजन के रूप में, PALAMUDIVISIONS, ठीक है। उसी बाद अठारह सौ बानवे के बाद ठीक निन्यानवे साल के बाद उन्नीस सौ इक्यानवे में गढ़वा का फॉर्मेशन हुआ, गढ़वा, गढ़वा जिला अलग हुआ पलामू से, ठीक है, जिसका अनुमंडल तीन है और BLOCK बीस है। ठीक उसको दस साल के बाद लातेहार बना, लातेहार में अनुमंडल दो है और BLOCK थ्री, BLOCK नाइन है। तो आपको याद रखना है पलामू में BLOCK कितना, इक्कीस, गढ़वा में बीस और लातेहार में नौ। उसी तरह अनुमंडल तीन है पलामू में, गढ़वा में दो है, तीन है और लातेहार में दो है। I think आप लोगों का समझ में आ गया होगा, ठीक है। तो ये चीज़ आप लोग बेसिक बात रहा। चलिए दोस्तों ये चीज़ आपको कल बता चुके थे, राज्य, राज्य के नीचे क्या होता है, राज्य के नीचे प्रमंडल, प्रमंडल के नीचे क्या होता है? जिला, ठीक है। जिला के नीचे क्या होता है? अनुमंडल, सब डिवीजन जिसको बोलते हैं, अनुमंडल। फिर इसके नीचे क्या होता है? BLOCK, याद रखना, ठीक है। ऊपर में राज्य होता है स्टेट, प्रमंडल डिवीजन, जिला डिस्ट्रिक्ट, अनुमंडल सब डिवीजन, BLOCK, समझ रहे हैं, अंचल। तो ये चीज़ इस सीक्वेंस आपको याद रखना है। तो हम लोग यही BLOCK देख रहे हैं, BLOCK कितना और अनुमंडल, ये चीज़ हम लोग देखें एग्जाम में डायरेक्ट क्वेश्चन उठ के आता है यहाँ से, ठीक है। कितना BLOCK है, कितना अनुमंडल है, सब डिवीजन कितने, ये सब करके, ठीक। चलिए ये हो गया, चलिए एक ही लेक्चर में सारा हो गया। फिर देखते हैं आप आगे क्या देखना है आप। देखिए दोस्तों पलामू है ना, पलामू एक, पलामू कहाँ पे है? पलामू का मुख्यालय तो पता ही है, DALTONGANJ या MEDNINAGAR है, और ये कोनार कोयल नदी के किनारे है, याद रखना, ठीक है। कोयल नदी, कोयल नदी याद रखना आपको, ठीक है। पलामू कोयल नदी के किनारे बसा हुआ है, इतना याद रखना आपको, ठीक। चलिए चलिए दोस्तों हम लोग इतना याद कर लीजिए। फिर हम लोग देखते हैं एक पलामू के बारे में इंपॉर्टेंट महत्व जानकारी देखते हैं, क्या क्या इंपॉर्टेंट इसमें पॉइंट इसमें। देखिए दोस्तों पलामू में एक बहुत बड़ा शासक हुआ करता था पहले, चेरो शासक, नाम सुनेंगे, ठीक है। चेरो शासक, चेरो शासक दो साल तक राज किया था यहाँ पे। कितना साल? दो साल तक राज किया था। कितना? दो साल तक राज किया था। इसका एक राजा का नाम है राजा मेदिनी राय। क्या? मेदिनी राय, मेदिनी राय बहुत बड़ा राजा था ये। इसी के नाम पे DALTONGANJ को MEDNINAGAR कर दिया गया, ठीक है। क्यों? क्योंकि चेरो, याद रखना है, मेदिनी राय कहाँ, किसका राजा था? चेरो डायनेस्टी का राजा था। और दो सौ साल राज किया था वहाँ चेरो, चेरो वंश का बहुत बड़ा राजा था मेदिनी राय, उसी के नाम पे आज DALTONGANJ का नाम है MEDNINAGAR कर दिया गया। और DALTONGANJ का नाम DALTONGANJ क्यों पड़ा था? क्योंकि आपको पता ही होगा 1861 में, अठारह सौ इकसठ ईस्वी में छोटा नागपुर का जो कर्नल हुआ करते थे, कर्नल, कर्नल हुआ करते थे डाल्टन था। क्या नाम था उसका? डाल्टन था नाम, ठीक है। उसी के नाम पे DALTONGANJ रखा गया था। उसको हटा के फिर MEDNINAGAR क्यों कर दिया? क्योंकि चेरो का राजा बहुत बड़ा राजा था जिसका नाम था मेदिनी राय, उसी के नाम से MEDNINAGAR कर दिया गया। तो आपको ये भी समझ में आएगा DALTONGANJ नाम क्यों पड़ा था और MEDNINAGAR नाम क्यों पड़ा है, क्योंकि डाल कर्नल का नाम था डाल्टन और मेदिनी राय था चेरो, चेरो किंग का राजा था, उसी के नाम से MEDNINAGAR पड़ गया। बस इतना आपको याद रखना एग्जाम पॉइंट ऑफ व्यू से। देखिए हम लोग पीएचडी नहीं करना है, ठीक है, कि बहुत बड़ी जानकारी ले ली, हम लोग एग्जाम पॉइंट ऑफ व्यू से याद रखना जो एग्जाम में डायरेक्ट उठ के आते पॉइंट, ठीक। चलिए आगे बात करते थोड़ा। देखिए दोस्तों मुगल काल में, मुगल काल में पलामू के क्या बोलते थे पता है? मुगल काल में पलामू को बोलते थे पलावन। क्या बोलते थे? पलावन। मुगल काल में पलामू को पलावन बोलते थे, याद रखना ये पॉइंट।
मुगल काल में पलामू को पलावन बोलते थे, ठीक है। चलिए इतना इंपॉर्टेंट है वो, हो गया। तो दोस्तों ये ये थोड़ा हम लोग को बेसिक बात रहा लातेहार, पलामू, गढ़वा के बारे में, ठीक है। आपको डेट याद रखना है, अठारह सौ बानवे अस्तित्व में आया, ठीक निन्यानवे साल के बाद उन्नीस सौ इक्यानवे में गढ़वा का अलग हुआ, फिर दस साल के बाद लातेहार अलग हुआ, पलामू से अलग हुआ था, ठीक है। दो हज़ार एक में आपको बताया थे ट्रिक, कल JSSC करके बताए थे ना कल ट्रिक, जामताड़ा, सरायकेला, खरसावां, सिमडेगा, लातेहार बताए थे ना, तो वही ट्रिक से आप लोग पता दो हज़ार एक पता ही होगा आपको। चलिए ये हो गया, बेसिक बातें हम लोग कर ही लिए। चलिए <laughs> एक छोटा समरी कर देते हैं। चलिए चलिए देखिए पलामू है, देखिए, ठीक है। पलामू क्या बोलते, कितना तीन डिवीजन बोले थे, हालांकि नाम में नहीं छुपा, कुछ नाम इंपॉर्टेंट ज़्यादा नहीं है, पर थोड़ा सा दिखा देता है, दिमाग में रह जाए। देखिए पलामू है, तो पलामू में कितना अनुमंडल था, तीन था। कौन कौन था, कौन कौन था बताइए आप लोग। एक था MEDNINAgar था, तो मेदिनी <laughs> MEDNINAgar कहाँ है देखिए, चलिए MEDNINAgar कहाँ है, MEDNINAgar देखिए, MEDNINAgar देखिए यहाँ पे है MEDNINAgar, DALTONGANJ मेदिनी MEDNINAgar एक ही नाम है। DALTONGANJ कब पड़ा था, अठारह सौ इकसठ में, छोटा नागपुर का कर्नल डाल्टन था, उसी के नाम पे पड़ा। और चेरो का किंग जो था मेदिनी राय, उसी के नाम से MEDNINAgar पड़ गया, दोनों नाम एक ही है। तो ये हो गया MEDNINAgar. दूसरा हुसैनाबाद अनुमंडल है, देखिए ये हो गया। तीसरा क्या, छतरपुर, ये तीसरा हो गया। तो तीन अनुमंडल पलामू का है, ठीक है। उसी तरह गढ़वा का देख लीजिए, <laughs> गढ़वा का देख लीजिए, गढ़वा का कौन कौन सा है, तो गढ़वा का नाम नाम नहीं पूछेगा, नाम याद नहीं रखिए, कोई जरूरी नहीं है, बस आपको याद रखना तीन अनुमंडल है, इतना याद रखना है। गढ़वा में कौन सा, गढ़वा, एक गढ़वा ही है, एक रंका ये है, और तीसरा कौन है, नागर उटारी, देखिए ये तीन, तो इतना याद रखना है, ठीक है आपको। अब BLOCK कितना, बीस बोल चुके हैं इसका, पलामू में इक्कीस BLOCK है और लातेहार में नौ BLOCK है, ठीक है, इतना बता चुके हैं आप लोग। चलिए चलिए एक छोटा सा समरी कर देते हैं एग्जाम पॉइंट ऑफ व्यू से, इधर भूल भी जाएगा तो इसको मत भूलिएगा क्योंकि ये ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। यहाँ से चलिए यहाँ बनाते हैं, ठीक है, एक मिनट, यहाँ पेज को खाली होगा तो देखते हैं। चलिए हाँ, चलिए यहाँ जिला लिख देते हैं, ठीक है, यहाँ गठन लिख देते हैं, डेट, गठन लिख देते हैं, डेट, ठीक है। चलिए फिर यहाँ लिख देते हैं किससे अलग हुआ, डिस्ट्रिक्ट किससे अलग हुआ, अलग हुआ, ठीक है, ये लिख देते हैं। ग्यारह पॉइंट देते हैं, BLOCK कितने BLOCK है, और लिख देते हैं सबडिवीजन, सबडिवीजन मतलब अनुमंडल, ठीक है। चलिए हम लोग ये ये सारांश से कहने का मतलब, उधर कुछ नहीं कीजिएगा तो इसको देख लीजिएगा एग्जाम में ना, तो एग्जाम में यहीं से क्वेश्चन आएगा, ठीक है। चलिए एग्जाम में यहीं से क्वेश्चन आने वाला है। चलिए क्या क्या जिला, जिला मतलब चले पलामू, पहले पलामू लिख देते हैं, फिर पलामू से क्या गढ़वा लिख देते हैं, गढ़वा से फिर लातेहार, तीन है आपको पता ही होगा लातेहार। चलिए तीन पॉइंट हो गया, पलामू गढ़वा लातेहार। गठन कब हुआ था इसका? तो कितना अठारह सौ बानवे में बताएं पहले, एक जनवरी अठारह सौ बानवे। गढ़वा का गठन कब हुआ था? निन्यानवे साल के बाद, तो उन्नीस सौ इक्यानवे, उन्नीस सौ इक्यानवे, ठीक है। लातेहार का कब? इसका दस दस साल के बाद हुआ था दो हज़ार एक में। चलिए आपको डेट याद याद हो गया शायद। चलिए किससे अलग हुआ था? तब पलामू किसी से अलग नहीं था, पलामू अपना खुद था, ठीक है। पलामू पलामू किसी से अलग अलग नहीं हुआ था, ठीक है। चलिए यहाँ कुछ नहीं होगा। गढ़वा किससे अलग हुआ? पलामू से अलग हुआ। गढ़वा किससे अलग हुआ? गढ़वा पलामू से अलग हुआ है। कब? उन्नीस सौ इक्यानवे में। लातेहार कब अलग हुआ है गढ़वा से? तो ये भी पलामू से अलग हुआ है। कब? दो हज़ार एक में, ठीक है। तो दोनों पलामू से क्वेश्चन पूछ देता है कि लातेहार किससे अलग हुआ है, गढ़वा, पलामू, लोहरदगा। तो पलामू मत, गढ़वा मत मारिएगा, ठीक है, पलामू मारिएगा। तो पलामू से दोनों अलग हुआ, पलामू से गढ़वा अलग हुआ, पलामू से लातेहार अलग हुआ, ठीक। चलिए अब लोग देखते हैं कितना BLOCK है। पलामू में कितना BLOCK बोला है? इक्कीस BLOCK, सबसे बड़ा BLOCK है, सबसे ज़्यादा पलामू। गढ़वा में कितना है? गढ़वा में बीस, लातेहार में नौ, लातेहार में नौ BLOCK है। डेट याद रखना है आपको। चलिए सब डिवीजन, अनुमंडल, अनुमंडल, सब डिवीजन का अनुमंडल बोलते हैं हिंदी में, ठीक है। चलिए कितना अनुमंडल इसमें? तीन, बता दिए कौन कौन थे। गढ़वा में तीन, लातेहार में दो। तो देखिए आप लोग ये सारांश है, मतलब पूरा चैप्टर का निचोड़ है यहाँ पे, ठीक है। PALAMUDIVISIONS का आप कुछ नहीं पढ़ेंगे, इतना पढ़ लीजिएगा ना तो यहाँ से एक क्वेश्चन देखने को मिल सकता है, यदि क्वेश्चन बनाया यहाँ से तो, और क्वेश्चन बनता ही बनता है, ठीक है। देख लीजिए जिला गठन किससे अलग हुआ, BLOCK पलामू, गढ़वा, लातेहार अठारह सौ बानवे में, उन्नीस सौ इक्यानवे में, दो हज़ार एक में। पलामू से अलग हुआ दोनों डिस्ट्रिक्ट, ठीक है। इक्कीस BLOCK पलामू में, गढ़वा में बीस BLOCK, लातेहार में नौ BLOCK. सब अनुमंडल पलामू में तीन, गढ़वा में तीन, लातेहार में दो, देख रहे हैं। तो इसको देख लीजिएगा, इसको स्क्रीन शॉट आउट खींच लीजिए या फिर लिख लीजिए कॉपी में, या फिर वीडियो दो तीन बार देख लीजिएगा, ठीक है, आपको याद हो जाएगा यहीं पे। तो हम लोग यही कोशिश कर रहे हैं कि आप लोगों को उसी समय याद हो जाए, ठीक है। इसलिए हम लोग ज़्यादा नहीं, पंद्रह सत्रह मिनट का वीडियो बनाएंगे, छोटा वीडियो बनाएंगे, एक एक डिवीजन करेंगे और कुछ ही पॉइंट करेंगे जो एग्जाम देखिए देखो आप BLOCK एक बार पढ़ने बैठिएगा सब BLOCK, तो आप बहुत कंफ्यूज हो जाइएगा, ठीक, BLOCK और डिवीजन के बारे में। इसलिए डेली एक एक BLOCK पढ़िए, तीन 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 चार चार डिस्ट्रिक्ट का आपको याद हो जाएगा। और यहाँ से क्वेश्चन बनते हैं, ठीक है, डायरेक्ट पूछता है क्वेश्चन, आप लोग एग्जाम दिए तो पता ही होगा आपको शायद। चलिए चलिए हम लोग आप क्वेश्चन कर लेते हैं इससे रिलेटेड। <coughs> देखिए झारखंड के विभिन्न परीक्षाओं में पूछा गया प्रश्न। देखिए जो दरोगा का एग्जाम हुआ था एसआई का दो हज़ार सत्रह में, उसका क्वेश्चन हम लोग उठाए हैं, ठीक। देखिए क्या क्या क्वेश्चन देखते हैं बनता है कि नहीं, हम लोग पढ़े हैं इतना। चलिए PALAMU प्रमंडल किस वर्ष बनाया गया था, कब बनाया गया था PALAMU प्रमंडल? अठारह अठारह सौ उन्नीस सौ बानवे। कब? देखिए क्वेश्चन क्या बोले थे, सौ साल के बाद, जैसे अठारह सौ बानवे में पलामू अस्तित्व में आया था, लेकिन क्या बोले हम, ठीक सौ साल के बाद, हंड्रेड ईयर के बाद इसको क्या प्रमंडल बनाया गया था, डिवीजन बनाया गया था, ठीक है। और निन्यानवे साल के बाद गढ़वा का फॉर्मेशन हुआ था, इससे अलग हो गया था। क्या बोले थे हम, ठीक सौ साल के बाद अनुमंडल प्रमंडल या डिवीजन बनाया गया था। तो कब देख लीजिए, अठारह सौ बानवे के सौ साल कब हो जाएगा, उन्नीस सौ बानवे कहाँ है, उन्नीस सौ बानवे देखिए। तो पलामू प्रमंडल कब बनाया गया था, अठारह सौ उन्नीस सौ बानवे ईस्वी में। याद रखना डेट, ठीक है, क्वेश्चन डायरेक्ट उठ के आया हुआ सत्रह में आया हुआ ऐसा एग्जाम में, ठीक है। झारखंड के पलामू विभाजन कितने जिलों में, तीन जिलों में। एलपीजी नाम बताए थे आपको, एलपीजी, लातेहार, पलामू, गढ़वा। पलामू जिले का मुख्यालय कहाँ है, कहाँ पे, डाल्टन, DALTONGANJ, ठीक है। छोटा नागपुर का कर्नल डाल्टन हुआ करते थे। फिर वहाँ का जो राजा था, दो साल राज किया था, कौन, चेरो राजा। चेरो राजा का मेन राजा का नाम क्या था, मेदिनी राय, उसी के नाम पे MEDNINAGR कर दिया गया। तो Daltonganj is also known as Medininagar, ठीक है, याद रखना है MEDNINAGR, जिसको भी उपराजधानी बनाया गया है। गढ़वा को पलामू से कब अलग किया गया था? गढ़वा को पलामू से ठीक निन्यानवे साल के बाद, कब, उन्नीस सौ इक्यानवे में, ठीक है, एक अप्रैल उन्नीस सौ इक्यानवे। कब, एक अप्रैल उन्नीस सौ इक्यानवे। डेट देखिए उन्नीस सौ इक्यानवे यहाँ पर भी है, ठीक है, तो अप्रैल आपको याद रखना है, एक अप्रैल उन्नीस सौ इक्यानवे, मूर्ख दिवस, एक, एक अप्रैल को मनाया जाता है मूर्ख दिवस, फुल्स डे, उसी दिन, ठीक है। किस वर्ष लातेहार को पलामू से अलग किया गया था, पता ही होगा, JSSC का ट्रिक, JSSC ट्रिक बताए थे ना आपको, JSSC दो हज़ार एक में, तो दो हज़ार एक। चलिए, झारखंड के विभाग में गढ़वा लातेहार जिले आते हैं, कहाँ पे आते हैं, पलामू में, दक्षिणी में, छोटा नागपुर, उत्तरी छोटा नागपुर, तो आपको रटा गया होगा शायद ये चीज़, पलामू में आता है। निम्न में से कौन सा जिला पलामू जिले का दक्षिणी सीमा का निर्माण करता है? बिहार नहीं, गढ़वा हो सकता है, चतरा नहीं, हजारीबाग नहीं, तो गढ़वा हो जाएगा राइट आंसर। गढ़वा का कुछ पा, कुछ पार्ट, पूरा पार्ट नहीं, कुछ पार्ट है तो दक्षिणी सीमा का निर्माण करता है। चलिए, बेतला नेशनल पार्क कहाँ पे? बोकारो, लातेहार, जमशेदपुर, पलामू। देखिए दोस्तों, पहले जो आता था क्वेश्चन तो पलामू राइट आंसर होता था, ठीक है, लेकिन जब से अलग हुआ दो हज़ार, दो हज़ार एक में अलग हुआ लातेहार, तब से इसका आंसर लातेहार होने लगा, ठीक है, ध्यान दीजिएगा। तो इसको लातेहार मारना है, ये लातेहार के अंदर आता है बेतला नेशनल पार्क, तो आठ का बी हो जाएगा। झारखंड का कौन सा जिला अनुसूचित जनजातियों में सबसे ज़्यादा है? ठीक है, झारखंड का कौन सा जिला अनुसूचित जनजातियों में सबसे ज़्यादा है, तो कौन सा होगा? देखिए, देखिए दोस्तों, यहाँ एग्जैक्ट पता नहीं चल रहा क्योंकि यह पूछा नहीं किसके पॉपुलेशन के अकॉर्डिंग या परसेंटेज या कोई ऐसा कुछ नहीं बोला है, ठीक है। तो इसके अकॉर्डिंग देखा जाए तो देख लीजिए, आप इसका सीक्वेंस पूरा बता ही देते हैं एक बार हम। देखिए, देखिए एसटी पॉपुलेशन मतलब अनुसूचित जनजाति, एसटी बोलते हैं अनुसूचित जनजाति, अरे होता है एससी अनुसूचित जाति, दोनों याद रखना, ठीक है। चलिए एसटी देखते हैं हम लोग टॉप में कौन है। एसटी देखेंगे आप पॉपुलेशन वाइज देखेंगे, ठीक है, पॉपुलेशन वाइज में टॉप कौन है और ये परसेंटेज वाइज, ठीक है। देखिए पॉपुलेशन वाइज में देखा जाए तो Ranchi S T, S T, S T population मतलब अनुसूचित जनजाति रांची में सबसे ज़्यादा पाया जाता है, ठीक है, रांची में। और सबसे कम कहाँ पाया जाता है? सबसे कम कोडरमा, याद रखना है, ठीक है।
एसटी या अनुसूचित जनजाति सबसे ज़्यादा रांची में और सबसे कम कोडरमा में, ठीक है। परसेंटेज बाय फिर देख लेते हैं, परसेंटेज बाय, परसेंटेज बाय सबसे ज़्यादा एसटी कहाँ पाया जाता है? खूंटी में पाया जाता है। कहाँ पे? खूंटी में। और सबसे कम कोडरमा में है। तो कोडरमा में परसेंटेज बाय पूछ ले या पॉपुलेशन बाय पूछ ले, एसटी का पॉपुलेशन या अनुसूचित जनजाति का पॉपुलेशन सबसे कम है, और रांची में पॉपुलेशन बाय ज़्यादा है और खूंटी में परसेंटेज वाइज ज़्यादा है। तो हो गया, I think अनुसूचित जनजाति का प्रॉब्लम सॉल्व हो गया। चलिए अब एससी का देखते हैं, अनुसूचित जाति का, ठीक है। एक होता है पॉपुलेशन वाइज और एक होता है परसेंटेज वाइज। तो पॉपुलेशन वाइज में टॉप कौन आता है? तो याद रखना पॉपुलेशन वाइज एसटी में पलामू आता है, टॉप में आता है, ठीक है। और सबसे नीचे सबसे कम कहाँ पे? लोहरदगा। कहाँ पे? लोहरदगा। पलामू टॉप में आता है। एससी मतलब अनुसूचित जाति के टॉप मामले में पॉपुलेशन वाइज पलामू टॉप में, लोहरदगा सबसे कम होता है। उसी तरह परसेंटेज वाइज देखा जाए तो चतरा आता है, एससी के मामले में चतरा सबसे टॉप आता है परसेंटेज वाइज, और सबसे कम देखा जाए तो पाकुड़। क्वेश्चन बनते हैं हम लोग धीरे धीरे मतलब ये करंट अफेयर का टाइप क्वेश्चन बन गया ये, ठीक है। स्टेटिक के साथ हम लोग करंट ही कर रहे हैं साथ साथ। तो दोस्तों समझ में I think आप लोगों को समझ में हो गया क्या बोले, अनुसूचित जनजाति सबसे ज़्यादा पॉपुलेशन के मामले में रांची टॉप में है और कोडरमा सबसे नीचे है। उसी तरह परसेंटेज के मामले में खूंटी सबसे टॉप है, कोडरमा सबसे नीचे है। उसी तरह एससी, एससी मतलब अनुसूचित जाति के मामले में पॉपुलेशन वाइज पलामू टॉप में आता है और सबसे कम लोहरदगा होता है, ठीक है। उसी तरह चतरा सबसे टॉप में आता है एससी मामले में परसेंटेज वाइज में, और सबसे कम पाकुड़ आता है। तो ये चीज़ आप लोग देख लीजिएगा, नोट्स बना लीजिएगा, वीडियो को पॉज करके देख लीजिएगा, स्क्रीनशॉट और ले लीजिएगा, ठीक है। I hope कि आप लोगों को जरूर समझ में आया होगा। तो हम लोग आज का हो गया पलामू डिवीजन, कल हम लोग करेंगे उत्तरी छोटा नागपुर डिवीजन करेंगे हम लोग, ठीक है। चलिए, तो लेक्चर पसंद आएगा तो कमेंट जरूर कीजिएगा, शेयर कीजिएगा और लाइक तो करना ही करना है और सब्सक्राइब करना ही करना है। चलिए तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत, मिलते हैं कल अगले वीडियो में। तब तक के लिए thank you, have a nice day.